Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन, आप सभी की Social science एजुकेटर, आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास नाइन्थ की सामाजिक विज्ञान में Geography के चैप्टर नंबर फोर का पहला टॉपिक। चैप्टर का नाम क्या है? जलवायु। और आज के टॉपिक का नाम क्या है? जलवायवी नियंत्रण। इस चैप्टर का ओवरव्यू मैंने आपको बता दिया है, यानी कि पाठ परिचय या चैप्टर का इंट्रोडक्शन मैंने बहुत अच्छे से आपको बताया है। सारी चीजें मैंने आपको समझाई हैं कि जलवायु क्या होती है और जलवायु के अंदर कौन-कौन सी बातें आती हैं, क्या-क्या बातें इस चैप्टर में हमें सीखनी है। पूरे एक फ्रेम में मैंने आपको सारी चीजें समझा दी हैं। उम्मीद है कि चैप्टर का ओवरव्यू भी आपने देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है तो वो एक बार देख लो ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि कैसे इस चैप्टर को हमें पढ़ना है, किसके बाद क्या-क्या हमें लेके चलना है। चलिए तो जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेस, वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ, मैग्नेट ब्रेन्स आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ कंप्लीट सिलेबस कराता है, कहां से कहां तक का, सिक्स से ट्वेल्थ तक का, और CBSE board, MP board, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board, इतने सारे बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर NCERT का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको किससे, NCERT से। जी हाँ, तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन जिसका नाम है जलवायु नियंत्रण, जो कि आपकी Geography के चैप्टर नंबर फोर जलवायु का पहला टॉपिक है। आ जाइए जानते हैं इसको। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर जलवायु क्या होती है। जो चैप्टर का टाइटल है जलवायु, जिसको इंग्लिश में climate कहते हैं, तो जलवायु या climate होता क्या है, जानते हैं इसको। तो जब किसी एक क्षेत्र विशेष में, एक विशाल क्षेत्र में लंबी समय अवधि तक, यानी कि एक बहुत लंबे टाइम तक, लगभग यहां पर एक लंबी समय अवधि दी है कि लगभग तीस वर्ष से भी अधिक समय तक एक सा मौसम बना रहता है, ठीक है, एक सा मौसम बना रहता है, तो उसे क्या कहा जाता है, जलवायु कहा जाता है। यानी कि जब किसी एक विशाल क्षेत्र में लगभग तीस वर्षों से भी अधिक के समय में मौसम की अवस्थाओं की, उस क्षेत्र में कैसी अवस्था है मौसम की और कितने प्रकार का मौसम पाया जाता है, मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं का कुल योग क्या कहलाता है, मौसम की विविधताओं और अवस्थाओं का कुल योग ही वहां की जलवायु यानी कि climate कहा जाता है। क्लियर हो गई बात?
बढ़ा जाए आगे। अब देखें, यानी कि जलवायु की जब आपसे परिभाषा पूछी जाती है, ठीक है, आपसे एक शब्द में, सॉरी अति लघुत्तरीय प्रश्न में आपसे पूछा जा सकता है, यानी कि एक नंबर के सवाल में आपसे पूछा जा सकता है कि जलवायु क्या होती है, तो आप डेफिनेशन लिख देंगे। क्लियर हो गई बात? चलिए अब देखें मौसम क्या है। मौसम एक विशेष एक क्षेत्र के वायुमंडल की अवस्था को बताता है। मौसम क्या बताता है? एक विशेष क्षेत्र के वायुमंडल की अवस्था को बताता है कि उस क्षेत्र में लंबे समय तक किस तरीके की वायुमंडलीय अवस्थाएं पाई जाती हैं, किस तरीके की हवाएं उस क्षेत्र में चला करती हैं। क्लियर हो रही है बात? तो उसे कहा जाता है मौसम, क्योंकि मौसम का निर्धारण कैसे होता है भाई? हवाओं से ही होता है, ठीक है। जब ठंडी हवा चलने लगती है, बादल एकदम काले होने लगते हैं, तो अपन को क्या लगता है कि बारिश होने वाली है, ठीक है, और बारिश होती भी है। जब गर्म हवा चलती है हमें गर्मी लगने लगती है। जब शीत लहर चलती है तो क्या लगता है कि भाई ठंड का मौसम आ गया है। तो मौसम का निर्धारण कैसे हो रहा है? वायुमंडलीय अवस्थाओं से हो रहा है कि एक क्षेत्र विशेष में किस प्रकार की हवा कब कैसी चल रही है, उन हवाओं के अनुसार अपन अंदाजा लगा लेते हैं कि भाई मौसम बदलने वाला है, हवाओं का रुख बदल चुका है। ऑलराइट, क्लियर हो गई बात? तो मौसम क्या होता है और जलवायु क्या होती है, दो बातें क्लियर हुई। <coughs> ये बात हो गई मौसम की और ये बात हो गई किस चीज की, ये बात हो गई आपकी जलवायु की। ऑलराइट, ऑल क्लियर, एकदम क्रिस्टल क्लियर। तो जल्दी से एक बार फिर से लाइक कर देना है, अगर अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक कर देना है, शेयर कर देना है। और अगर आप नए नए आए हैं इस प्लेटफॉर्म पर तो आपका स्वागत है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर देना है ताकि जल्दी से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी से सारे लेक्चर्स अटेंड कर पाए। ऑलराइट, अब देखो <coughs> मौसम तथा जलवायु के तत्वों के बारे में हम बात करें तो क्या देखने को मिलता है? मौसम तथा जलवायु के तत्व जैसे कि तापमान, ठीक है, कि कहां पर कितना टेम्परेचर है। अगर टेम्परेचर कम होने लगता है तो हमें ठंड हो, लगने लगती है, लगने लगती है। फिर उसके बाद जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ने लगता है तो हमें गर्मी लगने लगती है, और जब टेम्परेचर एक सा रहता है तो ना ठंड लगती है ज्यादा ना गर्मी लगती है, ठीक है। तो मौसम तथा जलवायु के तत्व कौन-कौन से होते हैं? मौसम तथा जलवायु के तत्व जैसे कि तापमान यानी कि टेम्परेचर, वायुमंडलीय दाब, क्योंकि मौसम वहां के वायुमंडल पर ही निर्भर करता है, तो कितना वायुमंडलीय दाब है, पवन यानी कि हवाएं, हवाओं का रुख किस तरफ का है, किस तरीके की ठंडी गर्म या एक सी हवाएं चल रही हैं, आर्द्रता, जी हाँ नमी, किस क्षेत्र में कितनी नमी है, वर्षण यानी कि किस क्षेत्र में कितनी बारिश हो रही है और किस तरीके की बारिश हो रही है। यहाँ वर्षण से मतलब ये है कि बारिश के भी कई रूप होते हैं, जैसे हम हिमालय के पर्वतीय इलाकों की बात करें, ठंडे प्रदेशों की बात करें, तो वहां वर्षा किस रूप में होती है? किस रूप में होती है भाई? हिमालय क्षेत्र में बर्फबारी होती है ना, बर्फ के रूप में होती है, ठीक है, बर्फबारी या फिर उसे क्या कहा जाता है, हिमपात, हिमवर्षा, ठीक, क्लियर हो रही है बात। और, और भाई हमारे क्षेत्र में तो किस तरह कैसी बारिश होती है भाई? पानी की बूंदों के रूप में बारिश होती है, ठीक है, पानी की बूंदों के रूप में ही बारिश होती है। क्लियर हो रही है बात? तो मौसम तथा जलवायु के तत्व जैसे कि तापमान, वायुमंडलीय दाब, पवन, आर्द्रता तथा वर्षण एक ही होते हैं, ठीक है। ये सब हो गए आपके क्या, मौसम और जलवायु के विभिन्न तत्व, कि मौसम और जलवायु किन किन तत्वों पर, किन किन घटकों पर या किन किन एलिमेंट्स पर डिपेंड करती है। ऑलराइट, अब देखो भारत की जलवायु की बात करें तो भारत की जलवायु को कैसी जलवायु कहा जाता है? भारत की जलवायु मानसूनी जलवायु कहा जाता है। भारत की जलवायु कैसी है? भारत की जलवायु है मानसूनी जलवायु है। याद रखना, ये आपसे सवाल पूछा जा सकता है, वेरी शॉर्ट आंसर, यानी कि अति लघुत्तरीय प्रश्न में, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी ये सवाल पूछा जा सकता है। तो आप बता देंगे कि भारत की जलवायु कैसी है, मानसूनी जलवायु है। चलिए अब <clears throat> हम बात करें एशिया महाद्वीप की, तो एशिया में इस प्रकार की जलवायु कैसी? मानसूनी जलवायु। एशिया में इस प्रकार की जलवायु यानी कि मानसूनी जलवायु किस क्षेत्र में पाई जाती है? ओवरऑल हम एशिया महाद्वीप की बात करें तो एशिया महाद्वीप की किन दिशाओं में इस तरीके की जलवायु मिलेगी हमें? तो ऐसी जलवायु मुख्यतः दक्षिण तथा दक्षिण पूर्वी इलाकों में मिलेगी हमें, ठीक है। बात आई समझ में? जैसे एशिया महाद्वीप की बात करें कि मान लेते हैं इतना जो क्षेत्र है, यहां से यहां तक का जो क्षेत्र है, कौन सा क्षेत्र है? एशिया महाद्वीप का क्षेत्र है, ठीक है। ये रही आपकी उत्तर दिशा, ये रही आपकी दक्षिण दिशा, ये रही आपकी पूर्व दिशा और ये रही आपकी पश्चिम दिशा। तो हमें क्या बताया गया है कि भारत की जलवायु मानसूनी है और एशिया महाद्वीप में इस प्रकार की जलवायु यानी कि मानसूनी जलवायु कहां पर पाई जाती है? तो दक्षिण तथा दक्षिण पूर्वी इलाकों में। ये रहा आपका दक्षिण और ये रहा आपका दक्षिण पूर्वी इलाका, ठीक है। दक्षिण दिशा ये रही आपकी, यानी कि इस एरिया में, और दक्षिण पूर्वी कौन सा रहा? जो दक्षिण और पूरब के बीच हो। तो दक्षिण और पूरब के बीच का दक्षिण पूर्वी कौन सा हुआ? ये वाला क्षेत्र हुआ। तो एशिया महाद्वीप में इस प्रकार की जलवायु किस क्षेत्र में पाई जाती है? मानसूनी जलवायु दक्षिण और दक्षिण पूर्वी क्षेत्रों में। ये सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है भाई साहब।
एशिया महाद्वीप में मानसूनी जलवायु किन क्षेत्रों में पाई जाती है या एशिया महाद्वीप के दक्षिण और दक्षिण पूर्वी इलाकों में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो आप क्या बता देंगे? मानसूनी जलवायु पाई जाती है। ऑल राइट, क्लियर यहां तक की बात? बढ़ा जाए आगे तो चलिए चलते हैं। <coughs> अब देखो भाई, किसी भी क्षेत्र की जलवायु को नियंत्रित करने वाले, किसी भी क्षेत्र के किसी भी एरिया के climate को कंट्रोल करने वाले तत्व या एलिमेंट या घटक कौन-कौन से होते हैं, जानते हैं उनके बारे में भी। तो देखें, एक तो हो गया आपका अक्षांश, ठीक है, इन सबको अभी अपन डिटेल में भी पढ़ेंगे, ठीक है। फिर हो गया तुंगता यानी कि ऊंचाई। अक्षांश में किसकी बात करेंगे हम? अक्षांश कैसी रेखाएं होती हैं? क्षैतिज रेखाएं होती हैं। आपने ग्लोब देखा होगा, ग्लोब में आपको अक्षांश रेखाएं कैसी दिखाई देंगी? क्षैतिज रेखाएं होती हैं। जैसे कि हम बात करें यहां पर, ये इस तरीके की रेखाएं जो हैं आपको किस तरीके की रेखाएं दिखाई देंगी? अक्षांश रेखाएं होती हैं। तो जैसे जैसे हम विषुवत वृत्त से, ये होता है आपका विषुवत वृत्त या विषुवत रेखा, जैसे जैसे हम विषुवत वृत्त से ऊपर की ओर या नीचे की ओर जाने लगते हैं, यानी कि विषुवत वृत्त से जैसे जैसे हम ध्रुवों की तरफ जाने लगते हैं, ठीक है, तो क्या होता है भाई, क्या होता है? विषुवत वृत्त से जब हम ध्रुवों की तरफ जाते हैं तो ठंड का अनुभव ज्यादा होने लगता है, ठीक है, यानी कि ऊंचाई के साथ क्या होता है, टेम्परेचर कम होता है, ठीक है। यहाँ पर तुंगता ऊंचाई की भी बात हो गई। सारे एलिमेंट एक दूसरे से रिलेटेड मिलेंगे आपको, सारे कनेक्टेड मिलेंगे। तो ऊंचाई बढ़ने के साथ क्या होता है भाई, ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ टेम्परेचर जो है कम होने लगता है। क्लियर है। फिर तीसरा एलिमेंट क्या है, जलवायु को नियंत्रित करने वाला तीसरा एलिमेंट है वायुदाब या पवन तंत्र। कहां पर कैसा वायुदाब है, कहां किस प्रकार की हवाएं चलती हैं, उसके अनुसार भी जलवायु का या climate का निर्धारण होता है। उसके बाद समुद्र से दूरी। अब इसमें हमें क्या जानने को मिलेगा कि किस क्षेत्र की दूरी समुद्र से कितनी है। जो क्षेत्र समुद्र के पास होते हैं ना, ठीक है, जो तटीय क्षेत्र होते हैं, ठीक है, जो शहर समुद्र के किनारे पर बसे होते हैं, वहां पर एक सी जलवायु पाई जाती है। लेकिन जब समुद्र से दूरी बढ़ने लगती है, जिन शहरों की दूरी समुद्र से ज्यादा होती है, तो वहां पर विषम जलवायु पाई जाती है, यानी कभी ठंडी कभी गर्म, ठीक। <coughs> तो ये बात हो गई समुद्र से दूरी की, इसको भी अब हम डिटेल में जानने वाले हैं। फिर बारी आती है भाई साहब किसकी, महासागरीय धाराओं की। इनका भी योगदान होता है जलवायु को परिवर्तित करने में, जलवायु को निर्धारित करने में।
तो दो प्रकार की महासागरीय धाराएं होती हैं। कौन कौन सी धाराएं होती हैं? एक होती है ठंडी महासागरीय धारा और एक होती है आपकी गर्म महासागरीय धारा। तो जिस क्षेत्र से गर्म महासागरीय जल धाराएं गुजरेंगी उस क्षेत्र को वो गर्म करेंगी, और जहां से ठंडी महासागरीय जल धाराएं गुजरेंगी वो क्या करेंगी? वो क्या करेंगी? उस क्षेत्र को ठंडा करेंगी। सिंपल सी बात है, ठीक। फिर है उच्चावच लक्षण। उच्चावच यानी कि ऊंचाई और नीचाई के आधार पर जलवायु कैसी होती है, ठीक है। ऊंचे क्षेत्रों की जलवायु अलग होती है, निचले क्षेत्रों की जलवायु अलग होती है, तो इसको भी हम जानेंगे, ठीक है। उच्चावच का मतलब है यहाँ पर पर्वतों से मतलब है, ठीक है। क्लियर हो गई बात। तो ये जो है टोटल कितने कारक हो गए आपके? एक हो गया अक्षांश, फिर दो हो गई आपकी तुंगता या ऊंचाई, तीसरा हो गया वायुदाब एवं पवन तंत्र, फिर हो गया समुद्र से दूरी, फिर हो गया महासागरीय धाराएं, और छठवां हो गया आपका उच्चावच लक्षण। ऑलराइट, तो भाई ये फ्लो चार्ट क्लियर है कि कौन कौन से एलिमेंट्स जो हैं आपकी किसी भी क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करते हैं या नियंत्रित करते हैं। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लें आप सभी, जल्दी से। ले लिया भाई सभी ने? चलिए तो जानते हैं एक एक तत्व को अब डिटेल में। अब देखें, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं अक्षांश की, कि अक्षांश के कारण किस तरीके से जलवायु प्रभावित होती है या जलवायु निर्धारित होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक इमेज दिख रही होगी, ठीक है। इसमें क्या क्या दिख रहा है? सबसे पहली बात पृथ्वी दिख रही है। पृथ्वी में भारत दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, दिख रहा है भाई भारत। चलिए, ये एशिया महाद्वीप में स्थित भारत दिखाई दे रहा है। एशिया महाद्वीप के दक्षिण और दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में यह छोटा सा बिंदु किसका है? श्रीलंका का है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बताने वाली हूं मैं कि ये एशिया महाद्वीप में हमें ओवरऑल पृथ्वी का ही मानचित्र है। हम भारत की बात कर रहे हैं, भारत की जलवायु की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हम भारत को लेके चलेंगे, ठीक। तो एशिया महाद्वीप के दक्षिण और दक्षिण पूर्व में स्थिति हमें दिखाई देती है भारत की, और एशिया महाद्वीप के दक्षिण और दक्षिण पूर्व में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? मानसूनी जलवायु पाई जाती है। ऑलराइट, अब हम बात किसकी कर रहे हैं? अक्षांश की बात कर रहे हैं। तो अक्षांशीय रेखाएं कैसी रेखाएं होती हैं? क्षैतिज रेखाएं होती हैं। ग्लोब आपने देखा होगा तो ग्लोब में जो भी क्षैतिज रेखाएं हैं, यहाँ पर देखें स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही हैं क्षैतिज रेखाएं। ये रेखाएं देखें आप, ये किस प्रकार की रेखाएं दिखाई दे रही हैं? क्षैतिज रेखाएं हैं। ये देखें, या फिर इनको अपन डार्क ब्लैक कलर से ही इसको मेंशन कर देते हैं, ठीक है। चलिए अब देखें, ये जो रेखाएं हैं, ये देखो आपकी विषुवत रेखा है, ठीक, ये जीरो डिग्री की विषुवत रेखा आपको दिखाई दे रही है। उसके बाद जितनी भी विषुवत रेखा के ऊपर या नीचे जितनी भी रेखाएं हैं, सारी की सारी कौन सी रेखाएं हैं? अक्षांश रेखाएं हैं। क्योंकि अक्षांश रेखाएं कैसी होती हैं? आड़ी होती हैं, यानी कि क्षैतिज रेखाएं होती हैं। कैसी होती हैं अक्षांश रेखाएं? क्षैतिज रेखाएं होती हैं। क्लियर है भाई, सभी को दिखाई दे रही हैं अक्षांश रेखाएं। चलिए, तो विषुवत रेखा हमें कितने डिग्री अक्षांश पर दिखाई दे रही है? विषुवत रेखा हमें जीरो डिग्री अक्षांश पर दिखाई दे रही है। ये कितने डिग्री अक्षांश रेखा है? जीरो डिग्री अक्षांश रेखा होती है। सबसे पहली बात तो ये दिमाग में आप बैठा लो, दिमाग से ये बात जानी नहीं चाहिए, ठीक है। तो विषुवत रेखा कितने डिग्री की रेखा होती है? जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा होती है। आपसे सवाल पूछा जाए कि जीरो डिग्री अक्षांशीय रेखा को क्या कहा जाता है? विषुवत रेखा। या विषुवत रेखा कितने डिग्री पर स्थित होती है? जीरो डिग्री पर। विषुवत रेखा किस प्रकार की रेखा है? अक्षांश रेखा। ऑलराइट, चलिए एक बात तो क्लियर हो गई कि अक्षांशीय रेखाएं कैसी होती हैं, अक्षांश क्या होता है, ठीक है। <coughs> तो अब देखो पृथ्वी कैसी है? पृथ्वी कैसी है? गोल है। हम किस पर रहते हैं? गोले पर रहते हैं, ठीक है। तो पृथ्वी की गोलाई के कारण ही, अब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा, क्या है भाई जलवायु का, जलवायु में अक्षांश का महत्व क्या है, कैसे एक अक्षांशीय रेखा जलवायु को प्रभावित करती है, ठीक है। तो देखना, पृथ्वी की गोलाई के कारण, किसके कारण? पृथ्वी की गोलाई के कारण इसे प्राप्त सौर ऊर्जा की मात्रा अक्षांशों के अनुसार अलग-अलग होती है। क्या बात की कि पृथ्वी की गोलाई के कारण इसे प्राप्त सौर ऊर्जा की मात्रा, अब पृथ्वी कैसी है भाई? गोल है, ठीक है। ये रही आपकी पृथ्वी, पृथ्वी को अपन नीले रंग से बनाते हैं, ठीक। ये रही आपकी पृथ्वी, ऑल राइट। अब पृथ्वी कैसी है? गोल है। तो क्या सूरज की किरणें जो हैं इस पृथ्वी पर, पूरी पृथ्वी पर, पृथ्वी के हर एक स्थान पर एक सी पड़ेंगी क्या? ये निकला भैया सूरज, ठीक। यहां से निकालते हैं एकदम पूर्व से, ठीक। चलिए, ये हो गया हमारा सूरज। तो क्या इस सूरज की किरणें पृथ्वी की गोल आकृति होने के कारण हर एक स्थान पर एक सी पड़ेंगी? नहीं पड़ेंगी ना। कहीं पर तो भाई सीधी पड़ेंगी, कहीं पर एकदम सीधी पड़ेंगी, ये देखें आप, कहीं पर एकदम सीधी पड़ेंगी इस वाले भाग पर, लेकिन कहीं पर कैसी पड़ेंगी? कहीं पर तिरछी पड़ेंगी, कुछ इस तरीके से पड़ेंगी, और कहीं पर भाई हो सकता है कि पड़े ही ना।
होगा ऐसा कि नहीं होगा? ठीक है, तो पृथ्वी की गोलाई के कारण इससे प्राप्त सौर ऊर्जा की मात्रा अक्षांशों के अनुसार अलग-अलग होती है। किसके अनुसार? ये जो अक्षांशीय रेखाएं दी हैं, अलग-अलग डिग्री में जो अक्षांशीय रेखाएं आपको दी हैं, जीरो डिग्री, पंद्रह डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस, साठ, नब्बे, ठीक इसी तरीके से नीचे की तरफ जीरो डिग्री से पंद्रह डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री। क्लियर हो रही है बात? तो इन अक्षांशों के अनुसार अलग-अलग जगह अलग-अलग पृथ्वी, पृथ्वी की गोलाई के कारण सूर्य की किरणें अलग-अलग पड़ती हैं। जी हाँ, ठीक है, एक बात क्लियर। कौन सी बात क्लियर? कि पृथ्वी की गोलाई के कारण इसे प्राप्त सौर ऊर्जा की मात्रा अक्षांशों के अनुसार अलग-अलग होती है। अब यहां पर हम अक्षांश की बात करें तो यहां पर हमने बात करी थी जीरो डिग्री की, ठीक है, यह है भाई जीरो डिग्री भूमध्य रेखा, तो भूमध्य रेखा पर तो बढ़िया पड़ रही है, लेकिन जो क्षेत्र अलग-अलग अक्षांशों पर स्थित है, ठीक है, अब यहां से देखें किरणों में परिवर्तन होगा, बिल्कुल होगा, क्योंकि कई जगहों पर ये किरणें, सूरज की किरणें जो हैं कैसी होंगी, तिरछी पड़ेंगी, क्योंकि वो क्षेत्र विषुवत वृत्त से अलग-अलग अक्षांश विषुवत रेखा से दूर स्थित है। ठीक है, तो जैसे जैसे अक्षांश की ऊंचाई बढ़ती जाएगी, अक्षांश ऊपर की तरफ बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे सूर्य की ऊर्जा प्राप्त जो अलग-अलग स्थानों पर है अलग-अलग तरीके से प्राप्त होगी, यानी कि एक सी ऊर्जा हर जगह नहीं मिलेगी। एक बात अब देखें इसके परिणाम स्वरूप क्या देखने को मिलेगा। इसके परिणाम स्वरूप तापमान विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर घटता जाता है। बात आई समझ में? विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर, ये रहा आपका उत्तरी ध्रुव है ऊपर की ओर, और ये रहा आपका दक्षिणी ध्रुव। ठीक है, ये इमेज रही आपकी। ये देखें, ये है आपका उत्तरी ध्रुव है, दिखाई दे रहा है सभी को, ये है आपका उत्तरी ध्रुव, ठीक, ये है आपका दक्षिणी ध्रुव। तो जैसे जैसे विषुवत रेखा से हम ध्रुवों की तरफ बढ़ते जाएंगे, ठीक है, ऊपर की तरफ बढ़ते जाएंगे, अक्षांशों के अनुसार आगे बढ़ते जाएंगे, तो क्या होगा, ध्रुवों की ओर तापमान घटता जाएगा, क्योंकि सूरज की किरणें सभी पर एक सी नहीं पड़ेंगी। क्लियर हो गई यहां तक की बात कि तापमान कैसे अलग-अलग जगह बदलेगा, क्यों बदलेगा। क्लियर है बात? दोनों लाइन क्लियर हो गई इसकी, दोनों पॉइंट क्लियर हो गए। यानी कि अक्षांश के अनुसार, अक्षांशीय स्थिति के अनुसार हमने सीखा कि विषुवत वृत्त से ध्रुवों की तरफ जाने पर तापमान घटता जाता है। बिल्कुल ये कंसेप्ट है, ये एक फैक्ट है, ये एक पक्की बात है, और ये एग्जाम में आता ही है, एकदम घोट के पी लो। ठीक है, पूरा आपको प्रैक्टिकली यहाँ पर दिखाया गया है। ठीक है, प्रैक्टिकली तो नहीं, मतलब एक डायग्राम के थ्रू दिखाया गया है, प्रैक्टिकली तो पृथ्वी आपको दिखा ही देती है। चलिए, तो क्या सीखना है हमें कि विषुवत वृत्त से जब हम ध्रुवों की तरफ जाते हैं, ठीक है, ध्रुवों की ओर जाते हैं, तो तापमान कैसा होता जाता है, घटता जाता है। इसीलिए तो ध्रुवों पर बर्फ जमी हुई है भाई साहब, जब हम ऊपर जाते हैं तो।
क्लियर? चलिए, तो ये बात हो गई अक्षांश की। अब बात करें दूसरे फैक्ट की या दूसरे तत्व की, दूसरे एलिमेंट की, जो कि है ऊंचाई। ऊंचाई यानी कि हाइट, ठीक, ऊंचाई जिसे हम हाइट भी कहते हैं, और एक और शब्द हमने इसमें सीखा था तुंगता। तो कभी तुंगता लिखा आ जाए तो भाई साहब घबराइयो मत। चलिए, क्या है तुंगता? चलिए अब देखो क्या है ऊंचाई का महत्व जलवायु को परिवर्तित करने में या जलवायु को नियंत्रित करने में या climate को कंट्रोल करने में। तो देखें, जब कोई व्यक्ति पृथ्वी की सतह से ऊंचाई की ओर जाता है, कहां से? पृथ्वी की सतह से ऊंचाई की ओर। ये देखें भैया, लोग पहाड़ चढ़ रहे हैं, पृथ्वी की सतह से ऊपर की तरफ जा रहे हैं। ऊपर क्या है भाई? पहाड़ है, ऊपर जा रहे हो। अगर आप चढ़ाई चढ़ रहे हो यानी कि आप पहाड़ चढ़ रहे हो। तो जब कोई व्यक्ति पृथ्वी की सतह से ऊंचाई की ओर जाता है तो वायुमंडल की सघनता कम हो जाती है और तापमान घट जाता है। जैसा कि हमने यहाँ भी देखा था कि जैसे जैसे अक्षांशों के अनुसार हम ऊपर जाते जाते हैं तो तापमान कम होता जाता है, ध्रुवों की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो तापमान कम होता जाता है। यानी कि जब कोई भी व्यक्ति पृथ्वी की सतह से ऊपर की तरफ जाता है, ऊंचाई की तरफ जाता है, तो वायुमंडल की सघनता कम हो जाती है, सघन वायुमंडल नहीं रहता है, ठीक है। और क्या होता है? तापमान घटता जाता है, यानी कि ऊंचाई पर जाने से तापमान घटता जाता है। ठीक, क्लियर हो गई बात। इसीलिए पहाड़ी क्षेत्र जो हैं गर्मी के मौसम में भी ठंडे होते हैं। हम गर्मियों में कहाँ घूमने जाते हैं या कहाँ घूमने जाने की इच्छा होती है? हिल स्टेशन, ठीक है। हिल मतलब क्या होता है? पहाड़ी। क्यों जाते हैं? क्योंकि वो ठंडी होती हैं। ठंडी क्यों होती है? क्योंकि पहाड़ी मतलब ऊंचा स्थान। जैसे जैसे आप ऊंचे जाते जाओगे तापमान कम होता जाएगा और तापमान कम होगा यानी कि मौसम गर्मी में भी ठंडा मिलेगा आपको। ऑलराइट, क्लियर हो गई यहां तक की बात? ऊंचाई की बात समझ में आई कि किस प्रकार से ऊंचाई के साथ तापमान कम होता है और क्यों पहाड़ी इलाके ठंडी होते हैं। ठीक है, ऊपर की बात करें, जैसे हिमालयी क्षेत्र में अपन जाते हैं तो देखते हैं वहां पर बर्फ ही बर्फ जमी रहती है, पूरा इलाका ठंडा रहता है। आप गर्मी में भी घूमने जाओ तो आपको जैकेट पहन के रखनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि ठंड है भाई, तापमान कम है उधर, क्योंकि ऊंचाई पर स्थित है वो क्षेत्र। क्लियर है बात? ऊंचाई की बात क्लियर हो गई? क्या कहते हो? एक बात मैंने बताई आपको अक्षांश के बारे में और दूसरी बात बताई मैंने आपको ऊंचाई के बारे में। ऑलराइट, ऑल क्लियर? बढ़े आगे। चलिए अब देखें वायु दाब एवं पवन तंत्र क्या है। अगला, अगला, अगली बात या अगला तत्व, वायु दाब एवं पवन तंत्र। क्या मिलेगा इसमें जानने को कि किसी भी क्षेत्र का वायु दाब एवं पवन तंत्र उस स्थान के अक्षांश तथा ऊंचाई पर निर्भर करता है। देखो भाई, पढ़ाया भी आपको उसी क्रम में जा रहा है, पहले अक्षांश फिर ऊंचाई, क्योंकि अक्षांश और ऊंचाई पर क्या निर्भर करता है? वायु दाब एवं पवन तंत्र निर्भर करता है। क्लियर है बात? तो वायु दाब एवं पवन तंत्र की बात चली, किसी भी क्षेत्र का वायु दाब एवं पवन तंत्र उस स्थान के अक्षांश और ऊंचाई पर निर्भर करता है और इस प्रकार यह तापमान एवं वर्षा के वितरण को भी प्रभावित करता है। जैसे जैसे अक्षांश के साथ ऊंचाई बढ़ती जाती है, यानी कि हम विषुवत वृत्त से अक्षांशों की तरफ, अक्षांश के साथ ध्रुवों की तरफ बढ़ते जाते हैं तो तापमान कम हो जाता है और ऊंचाई पर जाने पर तापमान कम हो जाता है। अब जहां तापमान कम होगा वहां पर हवाओं का रुख भी अलग होगा। ठीक है, क्लियर हो रही है बात? चलिए, तो इस प्रकार यह तापमान एवं वर्षा के वितरण को जो है वायु दाब और पवन तंत्र प्रभावित करता है। तीन एलिमेंट हो चुके हैं, तीन तत्व हो चुके हैं। चौथा है समुद्र से दूरी। ठीक है, अब समुद्र से दूरी का जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता है जान लेते हैं इसको भी। तो देखें, समुद्र का जलवायु पर समकारी प्रभाव पड़ता है। समकारी शब्द का मतलब क्या है यहां पर बताया गया है कि समुद्र का जलवायु पर समकारी प्रभाव पड़ता है, यानी कि एक सा प्रभाव पड़ता है। अब समकारी का क्या मतलब है? एक सा प्रभाव। देखें, जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती है, ध्यान से सुनना है, जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती है यह प्रभाव कम होता जाता है एवं लोग विषम मौसम अवस्थाओं को महसूस करते हैं। अब देखना भाई, समझना इसको किस तरीके से मैं आपको बताना चाह रही हूं। तो ये रहा आपका कौन सा इलाका, ये इलाका रहा पूरा आपका समुद्री इलाका। ठीक है, ये है भाई समुद्र में पानी। ठीक, और ये रहा आपका समुद्र का तटीय इलाका। ठीक है, ये रहा आपका पूरा का पूरा तटीय इलाका है यहाँ का। अब इस समुद्र के तट के किनारे, ठीक है, जो भी शहर बसे हुए हैं, ठीक है, जो भी सिटी बसी हुई है, वहां की जलवायु कैसी होगी? समकारी जलवायु होगी। समकारी यानी कि एक सी जलवायु, न ठंड में ज्यादा ठंड, न गर्मी में ज्यादा गर्मी। ठीक है, तो ये क्या है आपका? ये है आपका समुंदर, ये है आपका समुद्र। ठीक है, और इसके आसपास जो भी शहर बसे हुए हैं, जो भी शहर बसे हुए हैं, यहां पर क्या होगा?
एक सी जलवायु होगी, समकारी जलवायु। यहाँ पर क्या मिलेगी आपको? समकारी जलवायु, एक सी जलवायु, यानी कि ना ज्यादा ठंड ना ज्यादा गर्मी, एक सी जलवायु बनी रहेगी, ठीक है। लेकिन जैसे ही जैसे ही समुद्र से दूरी बढ़ती जाएगी, समुद्र से आगे की ओर हम बढ़ते जाएंगे, तो यहाँ कैसी जलवायु मिलती जाएगी? विषमकारी जलवायु, ठीक है, यानी कि कभी ठंड तो कभी गर्मी का एहसास होगा, यहाँ पर एक सी जलवायु नहीं रहेगी। तो जब एक सी जलवायु नहीं मिलेगी तो इसे क्या कहा जाएगा? महाद्वीपीय अवस्था, यानी कि गर्मी में बहुत अधिक गर्मी एवं सर्दी में बहुत अधिक ठंड मिलेगी। जैसे कि हम बात करें मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश कैसा इलाका है? मध्य प्रदेश बीचों बीच स्थित है, समुद्र के पास तो नहीं है, समुद्र से काफी दूर है। तो यहाँ पर गर्मी में ज्यादा गर्मी भी पड़ती है, ठंड में ज्यादा ठंड भी पड़ती है, क्योंकि इनकी दूरी समुद्र से काफी ज्यादा है, यानी कि विषमकारी जलवायु है, एक सी नहीं है। गर्मी गर्मी में गर्मी भी होगी, ठंड में ठंडी भी होगी, यानी कि गर्म और ठंडी दोनों प्रकार की जलवायु मिलेगी। तो यहाँ से एक सवाल बनता है कि महाद्वीपीय अवस्था किसे कहा जाता है? उसे कहा जाता है जब गर्मी में बहुत अधिक गर्मी और ठंड में बहुत अधिक ठंड हो। ऑलराइट, तो ये बात हो गई समुद्र से दूरी की, क्लियर हो गई बात। चलिए अब अगला तत्व आता है महासागरीय धाराएं। महासागरीय धाराएं यानी कि समुद्रों की जो जल धाराएं हैं भाई साहब, उसके बारे में बात हो रही है। किसकी? महासागरीय धाराएं। ये देखें आपको दिखाई दे रही हैं महासागर में धाराएं। अब कैसी होती हैं? दो प्रकार की होती हैं, ठीक है। कैसी कैसी? या तो ठंडी होगी या तो गर्म होगी। तो दो प्रकार की महासागरीय जल धाराएं होती हैं। एक तो होती है, यहीं पर अपन लिख लेते हैं या यहाँ पर, चलो ठीक है। पहली है आपकी गर्म जलधारा, ठीक है, और दूसरी होती है आपकी ठंडी जलधारा, ठीक है। चलिए, तो अब क्या इनका कंसेप्ट है कि किस प्रकार से ये महासागरीय जलधाराएं, चाहे वो ठंडी जलधारा हो या गर्म जलधारा हो, किस तरीके से उस क्षेत्र के जलवायु को प्रभावित करती है। मुद्दा तो सारा का सारा जलवायु का है, climate का है। अब उसको प्रभावित करने वाला अगला एलिमेंट है महासागरीय धाराएं। तो दो प्रकार की होती हैं, गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा। तो चलिए समझते हैं इसको भी। महासागरीय धाराएं समुद्र से तट की ओर चलने वाली हवाओं के साथ तटीय क्षेत्रों की जलवायु को प्रभावित करती हैं। बहुत अच्छे से समझना, ठीक है, बहुत ही आसान है, सुनने में भले टफ लग रहा हो, सबसे आसान बात है। क्या बात की कि महासागरीय जलधाराएं जो हैं या महासागरीय धाराएं जो हैं, समुद्र से तट की ओर चलने वाली हवाएं, ठीक है, ये समंदर है और ये इसका किनारा है यानी कि तट है। अब जो समुद्र समुद्र से या समुद्र से तट की ओर, समुद्र से तट की ओर चलने वाली जो हवाएं हैं, यहाँ से यहाँ की ओर चलने वाली जो हवाएं होती हैं, तो महासागरीय धाराएं समुद्र से तट की ओर चलने वाली हवाओं के साथ तटीय क्षेत्रों की जलवायु को प्रभावित करती हैं। यानी कि समुद्र के तट के आसपास जो क्षेत्र स्थित हैं उनकी जलवायु को प्रभावित करती हैं। कैसे? महासागरीय धारा अगर ठंडी हुई, ठीक है, और उसके साथ जो समुद्र से चलने वाली हवाएं हैं तट की ओर, तो ठंडी हुई अगर जलधारा तो समुद्र से तट की ओर ठंडी हवा चलेगी, और अगर जलधारा गर्म हुई तो समुद्र से तट की ओर चलने वाली जो हवा है वो कैसी होगी? गर्म होगी। बात आई समझ में? बहुत आसान बात है, ठीक है। तो उदाहरण के लिए हम समझें कि कोई भी तटीय क्षेत्र जहां गर्म या ठंडी जलधाराएं बहती हैं, क्या बात कही गई है? कोई भी ऐसा तटीय क्षेत्र जहां पर गर्म या ठंडी जलधाराएं बहती हैं और वायु की दिशा समुद्र से तट की ओर हो, एक कंडीशन और होनी चाहिए, वायु की दिशा कहां से कहां की ओर होनी चाहिए? समुद्र से तट की ओर होनी चाहिए। ये क्या है? वायु है, ठीक है। वायु की दिशा कहां दिखाई दे रही? ये है आपका तट, तट क्षेत्र या तटीय क्षेत्र है ये, और ये क्या है आपका? समुद्र है। तो कंडीशन क्या होनी चाहिए सबसे पहले तो कि हवा समुद्र से तट की ओर चले। अब जैसे जलधारा होगी उस समुद्र की, ठीक है, ठंडी होगी तो हवा ठंडी चलेगी समुद्र से तट की ओर, और गर्म जलधारा होगी तो समुद्र से तट की ओर गर्म हवा चलेगी। क्लियर है? तो गर्म या ठंडी जलधारा के परिणाम स्वरूप वो तट कैसा हो जाएगा? ठंडा हो जाएगा या गर्म हो जाएगा। तो वहां की जलवायु कैसी होगी, वहां की मौसम की परिस्थितियां कैसी होंगी, ठंडी होंगी या गर्म होंगी, ठीक है। तो उदाहरण के लिए कोई भी तटीय क्षेत्र जहां गर्म या ठंडी जलधाराएं बहती हैं और वायु की दिशा समुद्र से तट की ओर हो, तब वह तट गर्म या ठंडा हो जाएगा। ऑलराइट, क्लियर है इतनी बात महासागरीय धाराओं के बारे में? चला जाए अब आगे। चलिए अब देखें, अब है अगली बात उच्चावच लक्षण। क्या है उच्चावच लक्षण? क्या होता है भाई? तो उच्चावच की महत्वपूर्ण भूमिका कैसे होती है किसी भी स्थान की जलवायु को निर्धारित करने में, इसको भी जान लेते हैं। तो ऊंचे पर्वत की बात करें, ऊंचे पर्वत ठंडी अथवा गर्म वायु को अवरोधित करते हैं, ठीक है। ऊंचे ऊंचे पर्वतों की हम बात करें, ये देखें, ये पर्वत हैं ऊंचे ऊंचे, अब ये पर्वत क्या करेंगे, यहां से पर्वतों के उस पार से अगर ठंडी या गर्म वायु आ रही है, मान लो ठंडी वायु आ रही है यहां से, ठीक है, यहां से ठंडी वायु आ रही हो, पर्वतों के इस पार क्या है, दूसरे इलाके हैं, तो अगर यहां से कोई ठंडी वायु आ रही है तो पर्वत क्या करेंगे, इतने ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं तो उन हवाओं को वहीं पर रोक देंगे, आगे बढ़ने से उन्हें रोक देंगे, ठीक है। ये हवाएं उन पर्वतों के कारण आगे बढ़ ही नहीं पाएंगी, चाहे वो ठंडी हवाएं हो चाहे गर्म हवाएं हो, ठीक है। तो ये ऊंचे ऊंचे पर्वत क्या करते हैं, ठंडी या गर्म वायु को अवरोधित कर देते हैं, यहीं पर रोक के रख लेंगे। ये क्या है, बारिश नहीं है भैया, ये क्या है, ये हवा है, ठीक है। कुछ इस तरीके से इसको दिखाया गया है। ऑलराइट, फिर फिर देखें कि यदि यदि उनकी ऊंचाई इतनी ही है कि वे वर्षा लाने वाली वायु के रास्तों को रोकने में सक्षम होते हैं। अब भाई पर्वतों की ऊंचाई पर भी निर्भर करता है कि वो हवा को रोक पा रहे हैं या नहीं। अगर उनकी ऊंचाई इतनी है कि वे वर्षा लाने, लाने वाली वायु के रास्तों को रोकें, क्योंकि बारिश भी कौन लाता है भाई, हवाएं ही लेके आती हैं। तो अगर पर्वत ने, एक पहाड़ ने वर्षा कराने वाली हवा को रोक दिया, वर्षा लाने वाली वायु को रोक दिया, तो उस क्षेत्र में क्या हो जाएगा, उस क्षेत्र में बारिश हो जाएगी। उसे ही क्या कहा जाएगा, पर्वतीय वर्षा कहा जाएगा, ठीक है। यानी कि जो बारिश पर्वतों पर हो चुकी है उन हवाओं के द्वारा, और उन हवाओं को पर्वतों ने रोक के रख लिया है, तो बारिश कहाँ हो जाएगी, उन पहाड़ों पर हो जाएगी। और, और पर्वतों के पवनाभिमुख ढाल जो हैं वो अपेक्षाकृत सूखे रहेंगे। क्या बात कही गई है कि अब यहां से, ये तो हवा की बात हुई कि हवा, हवाओं को पर्वतों ने रोक लिया है, और मान लो कि ये हवाएं वर्षा कराने वाली हवाएं हैं, तो पर्वत ने इन हवाओं को रोका तो बारिश वहीं हो जाएगी। लेकिन जो पहाड़ों के पवनाभिमुख भाग है जहां पर हवा नहीं पहुंच पा रही, पवनाभिमुख क्या है कि इस तरफ पवन है पर इस तरफ पवन नहीं है, ठीक है। मान लो कि यहां पर, ध्यान से सुनिएगा, <clears throat> हाँ जी, यहां से हवाएं आ रही हैं, ठीक है, यहां से हवाएं आ रही हैं, ठीक, और यहां पर पर्वत ने इस हवा को रोक लिया है, और मान लो ये हवा बारिश कराने वाली हवा है, तो यहाँ पर बारिश हो जाएगी क्योंकि पर्वत ने यहीं पर रोक रोक के रख लिया। अब ये वाला जो भाग है पवनाभिमुख भाग, यानी कि जिस तरफ ये हवा नहीं पहुंची है, ठीक है, दूसरी तरफ वाला भाग है, ये वाला जो भाग है ये कैसा रह जाएगा, ये सूखा रह जाएगा क्योंकि यहाँ तक हवा पहुंची ही नहीं है। तो जो अपोजिट डायरेक्शन में पर्वत का भाग है वहां पर बारिश नहीं होगी और वो इलाके अपेक्षाकृत सूखे ही रहते हैं। ऑलराइट, तो उच्चावच लक्षण की भूमिका समझ में आए कि ऊंचे ऊंचे जो स्थान होते हैं जो कि हमारे पर्वतों या पहाड़ों के रूप में हमें दिखाई देते हैं, वो हवाओं को रोक के रखते हैं और जैसी हवा को उनने रोक के रखा उस प्रकार की जलवायु वहां पर बन जाएगी। और अगर उनने बारिश कराने वाली हवाओं को, वर्षा कराने वाली हवाओं को रोका तो उस क्षेत्र में बारिश हो जाएगी। और दूसरे क्षेत्र जो पविना विमुख है, जो पर्वतों के अपोजिट साइड में, यानी कि इस तरफ है, हवा के अपोजिट साइड में है, पर्वतों के वे भाग सूखे रह जाएंगे। ऑलराइट, क्लियर हो गई बात। अब देखें, हाँ जी, तो ये रहे क्या आपके छह तत्व। किस चीज के छह तत्व? जलवायु को नियंत्रित करने वाले छह कारक या छह तत्व जो किसी भी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करने में सहायक रहते हैं। क्लियर हो गई बात। तो अक्षांश के बारे में जाना, ऊंचाई, तुंगता या हाइट के बारे में जाना, उच्चावच लक्षणों के बारे में जाना, महासागरीय धा-, धाराओं के बारे में जाना, पवन या वायु दाब के बारे में जाना। तो ये सारी चीजें क्या हैं? ये सारी किसी भी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करने वाले या नियंत्रित करने वाले या climate को कंट्रोल करने वाले तत्व हैं। तो आज के इस सेशन में हमने जाना कि जलवायु क्या होती है, मौसम क्या होता है और जलवायु को निर्धारित करने वाले तत्व कौन-कौन से होते हैं और वो किस प्रकार से वो तत्व किसी भी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करते हैं। ठीक है, तो अगर यहाँ तक किसी को कोई समस्या हो, कोई भी पॉइंट आपको समझ में नहीं आया हो तो जल्दी से आप मुझे कमेंट करके बताएं, आपकी हर एक समस्या का समाधान किया जाएगा। अगर आप हमारे डेली के लाइव लेसन और रिकॉर्डेड लेसन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध है Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। Magnet Brains इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में उपलब्ध हैं। CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इतने सारे बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है जहां पर NCERT का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको NCERT से। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक maths, crash course, spoken English, और इतने सारे कोर्सेज <coughs> एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध कराए जाते हैं। Magnet Brains यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। जी हाँ, आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.